बिश्वत जनसंख्या इस्तरीकरंद परिसद ने सोंबार को नगर निगम के रानी लचीमबाई पार्क में विक्सित भारत अभियान के तहट भारत में जनसंख्या इस्तरीकरंद की कानूनी आविशक्ता को लेकर एक दिविशित धरना दिया संगठन के सदस्यों ने कहा कि देश में बढ़ती हुई जनसंख्या विकास को बाधा पहुँचा रही है हमारा देश चाइल्ड फैक्टरी बनता जा रहा है जनसंख्या निरंतरन करने के लिए सरकार को कठोर कानून बनाना चाहिए इस संबंद में गोरगपु नियू सर्वाधाता से बात करते हुए प्रदिप नाश्शुक्ला ने कहा हमारे मांग यह है कि आज की समय में हमारे देश की बढ़ती हुई जनसंख्या जो है वह हमारे देश के बिकास के लिए चाहे वह राजनितिक तोर पे चाहे सामाजिक तोर पे चाहे आर्थिक तोर पे सचिक तोर पे इन चोतरफा चोतरफा जो है हमारे हुआ विकास इसलिए नहीं हो पा रहा है इसका मूल कारण है कि जनसंख्या बिर्धी उसका मूल कारण है हम लोगों का संगठन या सरकार से मांग करता है कि 20 जनसंख्या के दिवस पर सरकार जो है हमारे भारत में जो हमारा भारत एक चाइल्ड फैक्टरी बनता जा रहा है और जिसका प्रफाव यह पर रहा है कि हमारे हुआ सिच्छा जो है वह उत्रोतर भले ही सरकार कहती हो कि सिच्छा बहुत तेजी से हमारा देश में सिच्छा के छेतर में विकास कर रहा है बिज्यान के छेतर में विकास कर रहा है किरसी के छेतर में विकास कर रहा है और साथी साथ स्टेटिक पावर के रूप में भी हमारा देश विकास कर रहा है लेकिन यह एक रीलिंग है पोलिटिकल रीलिंग है लेकिन अगर रील देखा जाए तो हम लोग बैस्विक दृष्टी कोर से गुलबलाइजेशन पॉइंट अभीू से हम लोग उत्रोत्तर जो ह वह पीछे ही जा रहे हैं जिसका मूल कारण है जनसंख्या और जनसंख्या बृद्धी के कारण हमारे समाज में जातिवाद, संप्रदायवाद, छेत्रवाद और असिच्छा उत्रोत्तर बढ़ती जा रही है तो हमारी यह सरकार से मांग है कि जनसंख्या के बृद्धी रो समान तोर पे लागू हो जिसे की जन संख्या हमारे उहां रुक है और हमारा देश आने वाले दिन में सारभावमिक तोर पे विकास के दिसा में आगे बढ़े परदीपना शुकुलाओ